नमस्कार, मैं अशोक व्यास अभी जयपुर में एक ऐसे मनीषी हैं जिनके साथ बैठने का सौभाग्य मुझे मिला है, जिनकी ताज़ा पुस्तकों में एक पुस्तक पर हम विशेष रूप से चर्चा करेंगे, जिसका नाम है संस्कृति के आईने में हनुमत चरित्र। Suresh Chandra Mishra जी ने इसमें हनुमान जी के चरित्र या हनुमान जी के बारे में वो किस तरह से उनका चरित्र हम सबके लिए एकदम व्यावहारिक दृष्टि से उसका महत्व है, और जो संस्कृति के आईने में जब शब्द आपने प्रयोग किए हैं तो आपकी लेखनी का जो कमाल है वो पाठक उससे चमत्कृत, विस्मित और प्रभावित और प्रेरित हुए बिना रह नहीं पाते हैं। इससे पहले कि मैं आपको निवेदन करूं कि हम उस पुस्तक के बारे में चर्चा करें, पहले तो मेरा प्रणाम स्वीकार करें और आभार के साथ में।
नमस्कार।
इससे पूर्व भी आपने अलग-अलग विषयों पर, विशेष करके आप हिस्ट्री से संबंधित रहे हैं, आपने पढ़ाया भी है, रिसर्च भी किया है, तो मैं आपकी पुस्तकें कुछ हमारे दर्शकों को दिखा देना चाहता हूँ।
जी।
और ये अभी तक रिलीज़ नहीं हुई है, वो आपका सौभाग्य है कि आप अभी देख रहे हैं जी।
एनबीटी से
और ये नेशनल बुक ट्रस्ट ने प्रकाशित की है, quest for Swaraj, historical journey of a nationalist prince. इस पर हम कभी अलग से चर्चा करेंगे, इसमें भी बहुत रोचक बातें हैं। और ये national movement in a princely state, ये भी आपकी पुस्तक है। ये कौन सी स्टेट के बारे में?
ये भरतपुर,
भरतपुर के बारे में, और वो राजा भी भरतपुर के हैं।
राजा।
तो भरतपुर के साथ आपका विशेष संबंध होने के साथ साथ मराठों का इतिहास भी आपने लिखा है, और हमें से बहुत कम लोग जानते हैं कि मराठों का और राजस्थान का क्या ऐतिहासिक रूप से संबंध है, जो इस पुस्तक में पता लगता है। एक ये स्टडी सिक्स ऑफ गंगानगर, ये भी स्टडी आपकी है। तो इन पुस्तकों के साथ साथ एक पुस्तक जो हमें ऐसा लगता भी है कि ये तो काफ़ी पहले की किताब <laughs> किताब होगी, और 1981 में यह प्रकाशित हुई किताब है, सिंधिया होलकर राइवलरी इन राजस्थान। और आप जानते हैं कि पूर्व जो मुख्यमंत्री थीं वो भी इस परिवार के साथ संबंधित थी, और ओमान आप गए थे वहाँ, इस पुस्तक में भी आपका एक लेख है।
हाँ।
पर इन सब का उल्लेख करते हुए फिर एक बार आपको बधाई और धन्यवाद देते हुए कि ये जो एक संपदा है, हमारी सांस्कृतिक विरासत है, वो आपने अपने शोध के माध्यम से और प्रस्तुत की है।
जी।
तो इतना अधिक परिचय देने के बाद में मैं एक अलग व्यक्तिगत निवेदन से बात प्रारंभ करना चाहता हूँ।
जी।
आप अपनी कोई ऐसी कविता जो आपको याद रहती है उससे हम शुरू करें। कवि के रूप में भी आपकी ख्याति भी है और आपका वो प्रेम है। मैं
शुरू की कविता मेरी ऐसी है जिसमें कि मैं थका हारा हूँ और फिर मैंने अपने अंदर का जो नैराश्य भाव है उसको नियंत्रित करते हुए अपनी स्वाभिमान और स्वावलंबन की रक्षा करते हुए कुछ कविताओं का सृजन किया।
तो अ, मैं आपसे निवेदन करूं कि आपका ये जो संकलन है बात मेरे अंतर मन की, इसमें एक कविता ऐसी है जो बात अभी आप कह रहे थे उसके साथ कहीं मिलती जुलती है। यदि आप इसके दो छंद सुनाने का निवेदन स्वीकार करें।
मुझे इसकी एक प्रश्न, मांगना मत भीख तुमरे प्यार की, मैं मांग नहीं सकता, और वो अंदर इतना स्वावलंबन घुसा हुआ है मेरे अंदर। आ, कुछ मैं समय की गोद में पल जाऊंगा या व्यथा की अंक में सो जाऊंगा, पर न मांगूंगा किनारा लहर से और न कायर मुक्ति लूंगा जहर से।
वाह,
वो जो जज्बा है, मैं समय की गोद में पल जाऊंगा, उसमें मुझे कोई प्रेम करे न करे, मुझे कोई, मैं किसी से कुछ मांगूंगा नहीं। जब मेरे माता पिता का मुझे प्राप्त नहीं हुआ तो मैं किसी से नहीं मांगूंगा। और कुछ उसी भाव को इसमें एक लिरिक फॉर्म में कि प्यार तो मिलता नहीं है याचना से, और थप थपी मिलती नहीं है वंदना से, कि प्यार की भाषा सदा ही मौन रहती, और नेह की सरिता स्वयं चुपचाप बहती। एक छंद और सुनाऊंगा कि वंदना या याचना तो दीन करते, कि वंदना या याचना तो दीन करते, अरे प्रार्थना अभ्यर्थना तो हीन करते, अरे जो बिना मांगे मिले वह प्यार होगा, जो बिना मांगे मिले अधिकार होगा।
क्या बात है,
मैं समय की गोद में पल जाऊंगा, प्यार की भाषा सदा ही मौन रहती, और नेह की सरिता स्वयं चुपचाप बहती।
वाह। वाह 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 वाह, क्या बात है। नेह की सरिता स्वयं चुपचाप बहती, और बहते बहते कब हनुमान जी की कृपा से ऐसा अवसर जीवन में उद्घाटित हो जाए कि Suresh Chandra Mishra जी वो प्रेरणा अपने भीतर पाएं कि उनको एक ग्रंथ रूप में हनुमान जी के चरित्र को हम तक पहुंचाना है। इस पुस्तक तक आने से पहले हनुमान जी के साथ जो आपका संबंध हनुमान चालीसा के नित्य पारायण के साथ प्रारंभ हुआ, उसमें एक तो आनंद हनुमान चालीसा का पाठ करने का भी, पर कुछ ऐसी अनुभूतियां जो आपकी बहुत निजी होंगी, क्योंकि जो अनंत है वो अनंत रूपों में रिस्पॉन्ड करता है हर साधक के या भक्त के लिए। आप अपना कुछ यदि शेयर करें।
उन्नीस सौ पचहत्तर से पहले मुझे भगवान में, हनुमान जी में किसी में विश्वास नहीं था। मैं एक साम्यवादी मेरा आ, स्वर रहा। मैं बिलीवर नहीं था, ईश्वर में मेरा विश्वास नहीं था। मेरी धर्मपत्नी म्यूजिशियन रही हैं और भक्त रही हैं। अब एक साथ दो का रहना, मुझे ज़्यादा देवी देवताओं में वो बहुत सारे उनके वो रखे रहते थे। मैंने कहा क्या इतने देवी देवता रखती हो, हटाओ उनको, क्योंकि मैं बड़े कुनबे की हूँ, मेरा छठा नंबर है, दस भाई बहनें हैं, तो मेरे तो ये सारे देवी देवता रहेंगे।
स्वरूप।
मैंने कहा जोर से चिल्ला के मत ये किया करो पूजा पाठ, कि मेरा तो ऐसा ही होता है। तो वो बड़ी म्यूजिशियन थी, तो धीरे धीरे उनके प्रेम से, संगीतमय प्रेम से मेरे ऊपर ऐसा असर हुआ कि वो एक बीज पड़ गया भक्ति का। और फिर उस बीज कब वो एक पौधा बन करके और वो हनुमान जी के निमित्त समर्पित हो गया, ये मुझे खुद नहीं मालूम। इसके पीछे एक कारण छोटा सा और है। उन्नीस सौ पचहत्तर में एक प्रोफेसर थे इंग्लिश के, धौलपुर से ट्रांसफ़र होकर गंगानगर आए। वो जन्मपत्री बहुत अच्छा देखा करते थे। मैंने उन्हें बुलाया, पंडित जी भोजन करने के लिए घर आना। पनिशमेंट पर वो गंगानगर ट्रांसफ़र होकर आए थे। जब उन्होंने भोजन कर लिया तो उन्होंने कहा कि आप अपनी जन्मपत्री ले आओ। जन्मपत्री मैंने रखी कि पंडित जी आपको बहुत कष्ट रहे हैं ज़िंदगी में, बहुत उतार चढ़ाव देखे हैं, आप मेरे कहने से हनुमान चालीसा करो। मैंने आपकी जन्मपत्री देख ली, हनुमान चालीसा करो, आपको बहुत अच्छा लगेगा। मैं थोड़ा गायन तो मेरे अंदर था, स्वर तो मेरे अंदर था, तो मैंने कहा कि इन्होंने कहा है तो प्रभु प्रसन्न होता है, गायन से ही होता है, क्योंकि हमारे यहाँ वेदों में कहा है कवि और कविता ये बहुत ही आदरणीय माने गए हैं। तो उन्होंने कहा, मैंने शुरू किया, धीरे धीरे गाना शुरू किया, और जिन्होंने मुझे कहा था उनका देहांत हो गया, पंडित जी का भी, प्रोफेसर शर्मा का। अब वो तो चले गए, पर हनुमान जी मेरे अटक गया और हनुमान चालीसा मुझे अंदर आ गया। और पर कुछ प्रकृति मेरी ऐसी है कि जिसे पकड़ लेता हूं, जब तक दूसरा ना मिले तब तक उसको छोड़ता नहीं मैं। और वो हनुमान जी मेरे जीवन में उनका पदार्पण हो गया। अब हनुमान चालीसा में एक लाइन आती है, भूत पिशाच निकट नहीं आवे, महावीर जब नाम सुनावे। मुझे लगा कि ये भूत पिशाच में तो मेरा विश्वास है नहीं, तो भूत पिशाच को मैंने उल्टा किया। वो भूत जो पिशाच बनके आपको सता रहा है, मेरे बचपन का, मेरे युवावस्था का, जो मदर का जो लॉस था, उसका जो भूत था, जो जो मेरा पास्ट था, जो मुझे टॉर्मेंट कर रहा था। तो भूत पिशाच का मतलब वो वो भूत जो पिशाच बन के मुझे सता रहा है और मैं अपनी माँ को भूल नहीं पा रहा और उनका करुणामय सरस रूप में अपने अंदर आत्मसात करना चाहता हूँ, लेकिन उनका विछोह मैं स्वीकार करूँ, ऐसा कुछ मुझे लगे। और तब मैंने पाया कि वो भूत पिशाच निकट नहीं आए, महावीर जब नाम सुना है तो जैसे ही आप महावीर का नाम लेंगे, हनुमान चालीसा गाएंगे, तो आपका शमन अंदर हो जाएगा, आप तरल हो जाएंगे, सरल हो जाएंगे, सुगम हो जाएंगे और परमात्मा की अनुकंपा आप पर आएगी।
तो समझने की दृष्टि से जो शब्द होते हैं तो हम उनका अर्थ उनके विन्यास के साथ जैसे निकालते हैं, तो महावीर जब नाम सुनावे मैं क्या ऐसा कुछ संकेत है कि महावीर यानी कि हनुमान जी कुछ सुना रहे हैं, उसका श्रवण आप कर रहे हैं, या आप महावीर का नाम सुन रहे हैं?
महावीर कहें या हनुमान जी कहें, वो एक ऐसा व्यक्तित्व है, एक ऐसा चरित्र है जिनमें सब प्रकार का, तीनों प्रकार का बल है। शरीर बल भी है, वो पहाड़ को उलांग सकते हैं, समुद्र को उलांग सकते हैं, वो कुछ भी कर सकते हैं। अतुलित बलधामा उनके लिए कहा गया है। नंबर दो, उनमें बुद्धि बल बहुत ज्यादा है, वे बुद्धि बल में अग्रगण्य हैं,
जी।
ज्ञानियों में अग्रगण्य हैं, सूर्य उनके टीचर हैं।
हम्म।
और तीसरा, राम के भक्त हैं, मतलब स्पिरिचुअल पावर भी उनके पास है, फिजिकल पावर भी उनके पास है, इंटेलेक्चुअल पावर भी उनके पास है। वे तीनों प्रकार के बल से युक्त हैं। ऐसे का नाम लेकर और फिर सारा का सारा विसर्जन, मैं कुछ हूं नहीं, राम सब आप कर रहे हैं, मैं तो निमित्त हूं। सारे बल के बाद भी विसर्जन का भाव रखना हनुमान जी ने मुझे सिखाया। बल के साथ विनय का कॉम्बिनेशन हनुमान जी ने मुझे सिखाया। बल और विनय, बल के साथ अहंकार आता है, लेकिन बल के साथ विनय होना ये हनुमान जी की विशेषता है, जिसने मुझे अंदर तक छुआ और मैं एकदम गीला हो गया अंदर।
तो ये मैं पुनः आपके ग्रंथ की तरफ आता हूँ। जब ये निर्णय हुआ, ये आपने निश्चय किया कि इसको पुस्तक रूप में प्रस्तुत करना है, तो आपने कहा कि मैंने तीन बातों का ध्यान रखा, जो आपने प्रस्तावना में लिखा है कि जो आप लिखेंगे वो प्रमाण सहित होगा। एक तो आपने ये कहा। दूसरा आपने कहा कि जो हनुमत चरित के साथ जो रसानुभूति है वो जब आप लिख रहे हैं तो निरंतर आपको प्राप्त होती रहे ऐसा। और तीसरा आपने कहा कि जो आम भक्त है उनकी जो श्रद्धा है उसको कोई ठेस नहीं पहुंचे, इस प्रकार का आपका लेखन होगा। तो काफ़ी बड़े आपने चुनौतियां अपने सामने रख ली वैसे।
एक एक को लेके चलते हैं। जब आप प्रमाण की बात करते हैं तो प्रमाण का संबंध श्रद्धा के साथ होता है या तथ्यों के साथ होता है? और हनुमान जी के संदर्भ को लेकर तो जो प्रमाण है वो तो हमारे शास्त्र ही प्रमाण है या भौतिक जगत में भी कुछ ऐसे साक्ष्य आपको उपलब्ध हुए जिनका उल्लेख आपने किया?
प्रमाण का अर्थ सिर्फ इतना होता है कि जो बात हम कह रहे हैं वो कल्पना नहीं है, उसका एक वजूद है, उसका एक अस्तित्व है, वो सत्य पर आधारित है, वो सच है, उसका अस्तित्व है। हनुमान जी में तीन चीजें मैंने देखी, सत और चित और आनंद, जो हमारी भारतीय संस्कृति का मूल है, इसीलिए मैंने उसका किताब का नाम ही रखा संस्कृति के आईने में। सत उसका अस्तित्व है और चित चैतन्य है, वो जागृत हैं हनुमान जी और आनंद में रहते हैं। राम रसायन तुमरे पासा, सदा रहो रघुपति के दासा। राम का रसायन उनके निरंतर उनके अंदर रहता है। तो प्रमाण मुझे यही देना था कि मैं अपनी बात नहीं कह रहा, मैं किसी सुनी सुनाई बात नहीं कह रहा, मैं वो बात कह रहा हूं जो इस धरती की संस्कृति में हजारों साल से कही जाती रही है। वो प्रमाण मुझे जुटाना जरूरी था, जिससे आम आदमी तक वैज्ञानिक कसौटी पर भी वो बात उतरे। कम से कम शिक्षित जो हमारे अंग्रेजी पढ़े लिखे लोग बच्चे हैं वो इसको केवल कपोल कल्पित काल्पनिक बात ना समझें, बल्कि उसका एक ठोस धरातल है, वैज्ञानिक आधार है, उसका एक तार्किक आधार है, उसको इसलिए प्रमाण देने की जरूरत पड़ी मुझे।
तो बहुत सुंदर बात आपकी लेते हुए मैं हनुमान चालीसा प्रारंभ जहाँ से होती है, श्री गुरु चरण सरोज रज निजमन मुकुर सुधार बरनउ रघुवर बिमल यस जो दायक फल चार। तो चारों फल देने वाले जो हनुमान जी हैं, उन्होंने आपको रसानुभूति का जो स्वाद लेखन के समय जो दिया, उसमें से कोई प्रसंग ऐसे याद आता हो, कोई ऐसी अंत प्रेरणा जिसमें सघन अनुभूति उनकी कृपा की या कृपा प्रसाद की हुई हो?
बहुत आपने मेरे अंतर को छेड़ दिया। मैं जब कुछ ग्रंथ लिखता हूं तो मंदिर में मैं प्रातः काल उठकर मंदिर एक घंटे बैठता हूं और कृष्ण की मालाएं करता हूं मैं एक घंटे मिनिमम।
दो धाराएं एक साथ मेरी जिंदगी में चल रही हैं। एक धारा है हनुमत धारा, या कहें मोटे तौर पर भक्ति धारा, क्योंकि हनुमान जी कॉमन है, राम के साथ भी हैं, कृष्ण के साथ भी हैं, वे चिरंजीवी हैं। तो चाहे मैं कृष्ण की माला करूं तब भी हनुमान जी ही की माला हो रही है। तुमरे भजन राम को भावें, हनुमान जी और राम में कोई अंतर ही नहीं है। मैं हनुमान जी की प्रार्थना कर रहा हूं तो राम तक पहुंच रही है वो, तो कहीं अंतर नहीं है। इसलिए मुझे जब मैं अपना ग्रंथ कोई लिखता हूं, कोई भी ग्रंथ लिखता हूं, तो उस ग्रंथ में थ्री फोर्थ रसानुभूति हनुमान जी की, कृष्ण की, राम की होती है। वो मुझे बल दे रहे हैं, वहाँ से मैं एनर्जी मेरे फ्लो करती है और मैं लिखता चला जाता हूँ। तो मेरी शोध जो है, इतिहास का शोध और भक्ति का रस, शोध रस दोनों मिलकर के मुझे कुछ उपलब्धियां दे जाती हैं।
बहुत सुंदर बात आपने बताई है और हम सभी उस रस तक पहुंचने के लिए लालायित होते हैं, कभी पूरी निष्ठा के साथ, कभी शायद उतनी निष्ठा नहीं होती है। पर जो इस ग्रंथ के प्रारंभ में आपने बातें कही, उनमें से एक बात ये भी मुझे स्मरण आती है कि आपने बताया प्रयत्न जो हमारा है उसको प्रार्थना रसमय बनाती है। और थोड़ा सा संकेत आपने किया, लेकिन प्रयत्न अपने आप में करने वाले कई हमारे बुद्धिजीवी या बौद्धिकता प्रधान जो मन वाले हैं वो इस बात को समझ नहीं पाते हैं। आप उनकी दृष्टि को साथ में रखते हुए थोड़ा और स्पष्ट कर सकते हैं प्रार्थना प्रयत्न को रसमय कैसे बनाती है?
तीन शब्द हैं मैंने विचार किया, प्रयत्न, प्रार्थना, प्रारब्ध।
वाह,
तीनों प्रपर हैं। प्रारब्ध, जब मैं बहुत अपने से उलझता रहा कि मेरे संग ऐसा क्यों हो रहा है या क्यों नहीं हो रहा है मेरे साथ, मुझे फल क्यों नहीं मिल रहा है या ऐसा फल विपरीत प्रतिकूल फल क्यों मिल रहा है मुझे, तब उस समय मुझे लगा कि सब कुछ मेरे हाथ में नहीं है। प्रयत्न की एक सीमा है, प्रयत्न सूखा होता है, प्रयत्न अहंकार देता है, प्रयत्न आपको परमात्मा से जो जो सबसे बड़ी शक्ति है और अपनों से काटता है। प्रयत्न सीमित है, वो आपको अपनों से अलग करती है, प्रयत्न अहंकार देता है, तो उसको रसमय करने के लिए कि मैं जो कुछ कर रहा हूँ, मैं कुछ जो कुछ पा रहा हूँ, मैं कुछ जो कुछ समझ रहा हूँ, उस सब के पीछे एक अनंत शक्ति है जो मुझे मुझे मुझसे कनेक्ट करती है। वो चाहेगा तो न तो मिलेगा। एक एक श्लोक है गीता का, क्योंकि सारे ग्रंथ कंटिन्यूटी में हैं। विषया भी निवर्तन्ते निराहारस्य देहेन रसवर्जम रसोप्यस्य परम दृष्ट्वा निवर्तते। उन्होंने कहा कि भाई भक्त भगवान को पाना है तो विषयों का त्याग करना है तो भूखे रहो। विषया भी निवर्तन्ते निराहारस्य, निराहार रहो। लेकिन सब कुछ करने के बाद भी परमात्मा न मिले तो, प्रयत्न, सारे प्रयत्नों के बावजूद भी परमात्मा न मिले तो उसमें कृष्ण लिखते हैं एक परम दृष्टवा निवर्तते, परम की दृष्टि पड़ेगी तो ही आपको कुछ मिलेगा। गीता का ये परम दृष्टवा निवर्तते, परम की दृष्टि जब परम चाहेगा, द लॉर्ड चाहेगा, सुप्रीम लॉर्ड की बेटा अब तुमको कुछ मिलने वाला है। मैं कई बार कहता हूं कि मेरी जन्म पत्री में जब ची बोल जाती है मेरी कि अब मुझसे नहीं होगा, मैं अब नहीं कर पाऊंगा, तो पीछे परमात्मा खड़ा होता है। मुझे ऐसा लगता है बस हो गया, ची बोल गई तुम्हारी, अब ये तुम पर आप प्रसाद ले लो। तो प्रयत्न का चरम छूने के बाद भी प्रसाद मुझे तब मिलता है जब प्रार्थना साथ होती है।
तो प्रार्थना साथ रहे, ऐसा, ऐसी हमारी प्रार्थना है। और मिश्रा जी के साथ बैठे हुए हनुमान जी के चरित्र से संबंधित उनकी पुस्तक का आधार लेते हुए उनके ज्ञान की संपदा के कुछ बहुमूल्य रत्न हम तक आ रहे हैं। तो आपने इस पुस्तक के प्रारंभ में परिचयात्मक दो चार पृष्ठ अंग्रेजी में भी लिखे हैं। उसमें आपने ये कहा कि हनुमान जी जो हैं उनमें बड़ा कंट्रास्ट है, जैसे वो माइटी और मॉडेस्टी का कंट्रास्ट आपने बताया, और सेंट हैं और लेकिन स्ट्रेटेजिस्ट हैं। आपने कहा वो सैली, मतलब हनुमान जी तो आजीवन जो ब्रह्मचर्य वाले हैं, लेकिन वो महिलाओं के या मातृशक्ति के मन की दुरूह बातों को भी समझने की क्षमता रखते हैं। तो इन सब बातों के साथ जो आपने बताया कि वो बहुत कर्मयोगी, बहुत बड़े प्लानर हैं वो, ये प्लानर वाली बात और जो स्ट्रेटेजिस्ट वाली बात और जो अभी आपने कहा समर्पण, तो समर्पण भी हो और स्ट्रेटेजी भी बनाए, ये कई बार लोग इस दुविधा में आते कि करने वाला वो है, मैं फिर अहंकार, और इस संदर्भ में आप कुछ स्पष्ट करें।
समर्पण और प्रयत्न, स्ट्रेटेजी प्रयत्न का हिस्सा है।
जी।
आपका इस तरह से काम बनेगा कि इस तरह से बनेगा। स्ट्रेटेजी बदली जा सकती है, प्रयत्न में बदलाव होता रहता है। हनुमान जी माइटीएस्ट हैं, वो सब काम खुद कर सकते हैं, लेकिन राम ने उन्हें सिखाया है मर्यादा। चराचर जगत में जितने बैठे हुए हैं वो सब ताकत रखते हैं, अपने अपने क्षेत्र के हेड्स हैं, अपने अपनी शक्तियों के केंद्र हैं। हनुमान जी को राम जी जब मिले तो राम जी ने कहा, बेटा सीता की खोज करनी है, ये काम मैं तुझे सौंप रहा हूं, तू मेरा आज से दूत है। कोई नक्शा नहीं दिया कहाँ सीता मिलेंगी, कोई सेना नहीं दी उन्होंने, उन्होंने कहा, उन्होंने ले लिया। और उसके बाद वो गए उड़ करके, इतनी ताकत थी, सौ योजन समुद्र की लांग करके गए ऊपर भी। और जब जाने से पहले जितनी देवी देवता हैं, जितने भी सबके ढोक लगा रहे हैं हनुमान जी। हनुमान जी खुद बहुत बली हैं, लेकिन राम जी का काज है गड़बड़ न हो जाए। राम जी पूर्णता के प्रतीक हैं, गड़बड़ न हो जाए। मां सीता की खोज करनी है, कोई कुछ कमी न रह जाए। तो शनि देव के भी कर रहे हैं, हर देवी देवताओं के पैर छू के जा रहे हैं, हर शक्ति के नमन कर रहे हैं। मेरा काम राम काज होने दो, फिर मैं आराम से बैठूंगा। उनकी यात्रा में भी कभी उनको तरह तरह के बताया जाता है कि पिशाच मिलते हैं, लेकिन हर शक्ति को जैसे होता है करते हैं, जाते हैं। एक तो उनका आस्पेक्ट ये वाला है कि वो स्ट्रेटेजिस्ट है, कब कौन सा क्या, जैसे भाषा है। राम जी के सामने, उनकी सीता के सामने आने लघु रूप लेके जाते हैं, और लंका जलानी है तो विकट रूप ले लेते हैं, तो रूप परिवर्तन हनुमान जी वाले। ऐसे लिंग्विस्ट हैं वो, ये रणनीति का ऐसा कौन सी भाषा कब बोलनी है। राम जी के सामने संस्कृत में बात कर रहे हैं, तो राम जी ने कहा, लक्ष्मण ये हनुमान वेदज्ञ लगता है, वेद की भाषा बोल रहा है। राम चमत्कृत हुए क्यों? राम संस्कृत, राम शास्त्रज्ञ भी हैं, शस्त्रज्ञ भी हैं। राम जी को अप्रिशिएट किया, राम प्रभावित हुए। पर सीता के पास जा रहे हैं तो अवधि में बोल रहे हैं। उनने कहा सीता को संस्कृत में नहीं, माँ है ना, तो वो तो वहां की भाषा ही समझेगी। लघु रूप लेके माँ की भाषा में उनको बात कर रहे हैं।
तो ये हनुमान जी से यही सीखना है कि कौन सी बात कब करें, अपने सिद्धि के लिए, अपने यत्न की सिद्धि के लिए और राम का काज उसकी सिद्धि के लिए कोई चूक न रह जाए, भाषा संबंधी, विचार संबंधी, रणनीति संबंधी। तो और तीसरी बात, हनुमान जी के लिए, हनुमान जी अविवाहित हैं, वे महिला का स्पर्श भी स्वीकार नहीं करते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी हनुमान जी जब सीता से मिले हैं तो वो कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन उनके लिए सबसे कठिन काम हुआ, उनका 75% एनर्जी वह लंका में सीता को मनाने में, समझाने में लगी। और सीता तरह तरह के प्रश्न कर रही हैं, लेकिन वो बार बार के फिर सीता कह रही बेटा तुम दो दिन और रुक जाओ, एक दिन, उन वाल्मीकि ने बड़ा अच्छा चित्रण किया है, तुम एक दो दिन और रुक जाओ, मेरे प्राण बचे रहेंगे, तो तुझे पता नहीं मुझे कितना परेशानी है यहाँ, मैं उसकी कैद में हूँ। नहीं माँ आप चिंता मत करो, आप अभी मेरे साथ चलो। तो सीता को समझाने में उनकी बहुत बड़ी एनर्जी जा रही है और वे मतलब बिल्कुल एक औरत के अंदर उतर जाते हैं कि उनको क्या दर्द हो। उन्हें मालूम है राम जीते हैं, राम सीता के बिना अधूरे हैं। राम की जीत के लिए सीता का सीता का अनुकूल होना जरूरी है, सीता की निश्चिंतता जरूरी है। तो सीता निश्चिंत हैं तो राम जीतेंगे, नहीं राम रावण को नहीं मार पाएंगे, राम अपने लक्ष्य तक नहीं पहुंच पाएंगे। रावण को उनके लक्ष्य तक पहुंचाने के लिए सीता को मनाना, सीता को अपने अनुकूल करना बहुत जरूरी है। इसलिए वो सीता के साथ, तो उनको सीता वैसे ही प्यार करती हैं बेटे की तरह से, और राम जी भी उन्हें बेटे की तरह से प्यार करते हैं। तो द्वैत है उनके अंदर, माइटी भी हैं, मॉडेस्ट भी हैं। राम के सामने मैंने कुछ नहीं किया महाराज, सब आपका किया हुआ है, और सीता के सामने मैंने कुछ नहीं किया माँ, सब आपका दिया हुआ है। तो सब हाथ फेरते हैं, सब उनको अपना बेटा ही मानते हैं। तो मैं हनुमान जी का इतना अंदर से भक्त होता, लिखने पर मैं और भक्त हो गया कि इतना बड़ा आदमी, इतना लर्नेड है, इतना विद्वान है, इतना बल है। बल अंधा होता है, जैसे चार डंड बैठक लगाता है तो आदमी थप्पड़ लगाने की इच्छा करता है, लेकिन इतना बल है, इतना धन, उनके पास सारे बल हैं, लेकिन विनय है। तो बल और विनय का कॉम्बिनेशन है तो हनुमान जी में।
क्या और पुनः ये कि कृपा करो गुरुदेव की नाई, जय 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 हनुमान गोसाई, उस पंक्ति का स्मरण, क्योंकि गुरु रूप में भी हैं वो और इष्ट के रूप में भी हैं, सखा के रूप में भी हैं, संबल के रूप में तो हैं ही हैं। और इतना रसमय जो उनका विस्तार वाला बहुआयामी चरित्र है, उसको एक सखा के रूप में पाठक के पास बैठकर एस सी मिश्रा जी की लेखनी हम तक जब लेकर आती है तो सहज ही विवरण रसमय ढंग से संक्षेप में कुछ ऐसे महत्वपूर्ण संकेत, सार्थक संकेत लेकर हमारे लिए कुछ नई दृष्टि उद्घाटित करते हैं, आगे बढ़ने की कुछ प्रेरणा देते हैं, मन को जागृत रखने की सीख इस तरह देते हैं कि हमको लगता है नहीं ये बात तो ठीक है। तो इतनी महत्वपूर्ण पुस्तक के लिए पुनः एक बार आपका आभार व्यक्त करते हुए आपका ये जो सृजन का और जो आपका साधना का और साधते हुए हनुमान जी के साथ एक में एक होकर रसमय ढंग से अपनी लेखनी के माध्यम से जुड़ने और जोड़ने और आशीर्वाद देने का जो ये क्रम है वो चलता रहे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद है। प्रणाम।